अस्सलाम वालेकुम students, welcome to class 8 maths. आज के बेटा इस लेक्चर के अंदर हम अंडरस्टैंड करेंगे question number 3 which is about number line. तो नंबर लाइन क्या होती है और इसको किस तरह से आप यानी कि Numbers को उसके ऊपर रिप्रेजेंट करते हैं, ये हमने इस लेक्चर के अंदर अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। तो फर्स्ट हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कि नंबर लाइन होती क्या है। सोचें नंबर लाइन क्या होती है, ऐसी लाइन जिसके ऊपर नंबर जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, नंबर लाइन बोलते हैं, ठीक है। अब इतना भी ईजी नहीं है, ठीक है, है कुछ ऐसे ही, ठीक है। आप सपोज करें कि एक आपके पास एक हॉरिजॉन्टल लाइन है लाइक दिस वन, ठीक है, और इस लाइन के आपने दोनों एंड्स के ऊपर एरो लगाने, यानी कि ये लाइन कभी भी स्टॉप नहीं हो रही, वहाँ से भी आगे चलती जा रही है और इधर से भी आगे कॉन्टिन्यूस वे के अंदर ये मूव ऑन करती जा रही है, ठीक है। यानी कि इसके ऊपर जो Numbers हैं वो कभी ख़त्म नहीं होते, इधर भी जा रहे हैं और इधर भी आ रहे होते हैं, ठीक है। अब इसके बिल्कुल दरमियान में होता है ज़ीरो, यहाँ पे मान लें कि हमारे पास क्या है नंबर ज़ीरो, ज़ीरो की राइट साइड पे नंबर आएंगे पॉजिटिव और लेफ्ट साइड पे आएंगे नंबर नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखे, लिख, लिखते हैं कि यहाँ पे सपोज 1 है, उसके बाद यहाँ पे 2, देन यहाँ पर 3 और यहाँ पर 4, then 5 up to so on, यानी कि 6 भी आएगा, 7 8 अप टू सो ऑन। ये Numbers इसके ऊपर चलते आगे जा रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही ज़ीरो की लेफ्ट साइड पे नंबर आएंगे नेगेटिव, तो यहाँ पे लिखेंगे हम माइनस वन, देन माइनस यहाँ पे 2 आ जाएगा, देन यहाँ पे आएगा minus three, minus four up to so on, ठीक है, ओके। अब ये Numbers हैं, हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे कुछ Numbers हमें गिवन होंगे, उन Numbers को नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करना है और ढूंढना है कि नंबर लाइन के ऊपर वो नंबर जो हमें गिवन है वो कहाँ पे लाई करता है, वो कहाँ पे हमें मिलेगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो हमारे पास पार्ट है, ठीक है, उसके ऊपर जो हमने, जो नंबर हमने ढूंढना है, जो फाइंड करना है नंबर लाइन के ऊपर, वो है twenty one over four. Twenty one over four ये एक फ्रैक्शन नंबर है, ठीक है, फ्रैक्शनल नंबर है। तो पहले तो आप इसको कन्वर्ट करेंगे डेसिमल फॉर्म के अंदर। जब भी आपको कोई फ्रैक्शन गिवन हो और आपने उसको यानी कि रिप्रेजेंट करना हो एक नंबर लाइन के ऊपर, तो आप उस पहले फ्रैक्शंस को कन्वर्ट कर लें डेसिमल फॉर्म के अंदर, और इसकी डेसिमल फॉर्म बनेगी फोर फाइव ज़ा फाइव पॉइंट टू फाइव, ये बेटा इसकी बन गई है डेसिमल फॉर्म, ठीक है। अब हमारे पास जो नंबर लाइन है उसके ऊपर आपने अब ढूंढना है कि आपके पास यहाँ पे डेसिमल नंबर जो फर्स्ट वो क्या है, वो फाइव है। फाइव कहाँ पे आता है, प्लस में है तो हम मूव ऑन करेंगे ज़ीरो के राइट साइड पे, ठीक है। तो फाइव यहाँ पे आता है और उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद ऑब्वियस बात है कि यहाँ पे सिक्स आएगा। एक और बात आपने याद रखनी है कि जब आप ये Numbers लिखेंगे तो इन Numbers का गैप एक दूसरे से बिल्कुल इक्वल हो, यानी कि इंटरवल उसको बोलते हैं। इंटरवल साइज हर एक का सेम हो, यानी कि कितना डिस्टेंस जीरो का वन के साथ है उतना ही वन का टू से हो, उतना ही टू को, टू का थ्री के साथ हो। तो ये बात आपने अपने माइंड में जब ये नंबर के ऊपर, नंबर लाइन के ऊपर Numbers को प्लॉट करेंगे तो ये बात अपने माइंड में आपने लाजमी इस बात को देखते हुए Numbers को ऊपर प्लॉट करना है, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास अब नंबर को ढूंढने कैसे, कहाँ पे ये आएगा, फाइव पॉइंट टू फाइव है। अब ये नंबर आएगा फाइव और सिक्स के बिटवीन, because अगर जस्ट फाइव होता तो हम यहाँ लिखते कि ये हमारे पास क्या है, ये फाइव है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें जो नंबर प्लॉट करना है, जो रिप्रेजेंट करना है वो क्या है, वो फाइव पॉइंट टू फाइव है। तो ऑब्वियस बात है कि फाइव से थोड़ा आगे आएगा और कहाँ पे आएगा, सिक्स और फाइव के बिल्कुल दरमियान में, यानी कहीं ना कहीं ये आएगा। उसके लिए आपने अब क्या करना है, उसके लिए आप सिंपल करेंगे, यहाँ मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ कि आपके पास ये मान लें कि फाइव है जो कि ये वाला है और ये सिक्स है। आपने इस इंटरवल के टेन पार्ट्स बनाने हैं। जो भी आपको इंटरवल आएगा मिलेगा, ठीक है, आपने उस इंटरवल के टेन पार्ट्स बनाने होंगे, ठीक है। अब वो कैसे बनेंगे, वो आपके पास यहाँ पे आपने फाइव और सिक्स के बिटवीन टोटल नाइन लाइंस लगानी है, स्मॉल स्मॉल सी, ठीक है। मान लें कि यहाँ पे हमारे पास वन, ये टू, थ्री, यहाँ पे फोर और ये बिल्कुल दरमियान में फाइव, देन सिक्स, सेवन, एट और ये नाइन। तो ये आप काउंट कर सकते हैं कि टेन पार्ट्स बन गए हैं, ठीक है। यानी कि ये फर्स्ट है, second, third, four, five, six, up to six तक जाएंगे तो टेन पार्ट्स बन जाएंगे। अब आपने कौन सा पार्ट चूज़ करना है, फाइव के बाद क्या लिखा हुआ है, पॉइंट टू, तो सेकंड पार्ट बेटा आपने चूज़ कर लेना है। ये ऑलमोस्ट फ्री हैंड गेस है, ठीक है, कि आपका फाइव पॉइंट टू फाइव जो है वो कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आता है फाइव पॉइंट वन, ये फाइव पॉइंट टू, ये five point three, five point four, five point six, five, five point six, five point seven, five point eight, five point nine और यहाँ पे सिक्स आ जाएगा। अब हमने किसको लोकेट करना है, फाइव पॉइंट टू फाइव को, तो ऑब्वियस बात है वो कहाँ पे आएगा, फाइव पॉइंट वन, फाइव पॉइंट टू और ये फाइव पॉइंट थ्री है। तो फाइव पॉइंट टू और फाइव पॉइंट थ्री के बिटवीन ये नंबर आएगा, तो आपने इसके बिटवीन इस तरह से एक एरो लगाना है और ऊपर लिख देना है फाइव पॉइंट टू फाइव। ये आपने सारा स्टेप इस इंटरवल के अंदर प्लेस कर देना है, लिख देना है, ठीक है। तो इस तरह आपने इस इंटरवल के बिल्कुल स्मॉल स्मॉल टेन पार्ट्स बनाने हैं, one two three four five six seven eight nine और ये टेन, और आपने सेकंड और थर्ड लाइन के बिटवीन इस तरह मार्क कर देना है और ये हमारे पास एरो बना दें, इसके ऊपर ऊपर लिख दें five point two five, that's it. ये हमारे पास जो नंबर था, जो फ्रैक्शन थी नंबर लाइन के ऊपर, ये यहाँ पे लाई करती है। तो इस तरह आप किसी भी नंबर को नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, ओके। इसके बाद जो बेटा आपके पास जो इसका सेकंड पार्ट है उसको देखते हैं, तो वो हमारे पास यहाँ पे है माइनस फिफ्टी थ्री ओवर थ्री, ठीक है। तो आपने बेटा अब इसको हम यहाँ से रेज कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको अब सेकंड पार्ट हम प्रॉपरली दोबारा से इसी कॉन्सेप्ट को रिपीट करके समझा सके, ठीक है, ओके। फर्स्ट हमारे पास पार्ट हो गया है, सेकंड पार्ट की बात करते हैं जो कि हमारे पास है minus fifty three over three. अब ये नंबर नेगेटिव है तो ऑब्वियस बात है कि हम ज़ीरो से लेफ़्ट की तरफ इस नंबर को ढूंढेंगे, लोकेट करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। अगेन आप ड्रा करें नंबर लाइन, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ये बन गई है नंबर लाइन, बिल्कुल स्ट्रेट आपने लाइन लगानी है, ठीक है। अब लाजमी नहीं है कि आपका ज़ीरो बिल्कुल दरमियान में आए, आपने जहाँ से मर्जी स्टार्ट करना है ज़ीरो को। मान लें कि हम ज़ीरो को यहाँ लिख देते हैं, यहाँ पे इधर क्या होगा वन, यहाँ पे स्मॉल कर लेते हैं और बिकॉज नंबर हमारे पास काफ़ी बड़ा है ये, ठीक है, बिकॉज इसको जब आप कन्वर्ट करेंगे डेसिमल फॉर्म के अंदर तो ये बनेगा सेवनटीन पॉइंट सिक्स माइनस में आएगा, ठीक है, माइनस सेवनटीन पॉइंट सिक्स। अब आपने माइनस सेवनटीन पॉइंट सिक्स को लोकेट करना है, ठीक है। तो पहले हम पहुंचेंगे सेवनटीन के ऊपर और उसके बाद सेवनटीन के बाद का जो इंटरवल होगा वहाँ पे आपने सिक्स जो उसका पार्ट होगा वो चूज़ कर लेना है, बिल्कुल फर्स्ट पार्ट की तरह, ठीक है। अब करते हैं इसको, यहाँ पे आएगा, ये मान लें कि प्लस वन है और ये प्लस टू है, आगे हमने जाना ही नहीं है तो आप उसको ना लिखें तो बेहतर है। अब लेफ्ट साइड पे आप सब नंबर्स को लिखें बिकॉज हमने लेफ्ट साइड पर नंबर को लोकेट करना है, वो नंबर नेगेटिव में इसलिए। यहाँ पे आएगा minus one, minus two, minus three और अप टू सो ऑन हम इसको सेवनटीन से एटीन तक पूरा कर लेते हैं। Minus five, minus six, माइनस सेवन, उसके बाद minus eight, then minus nine, ठीक है, अप टू माइनस टेन यहाँ पे कर लें। अब लेकिन अभी भी आप देखें तो नंबर हमारे पास यहाँ पे पूरा नहीं आएगा और प्रॉब्लम आपको आएगी कि आपने कॉपी के ऊपर ड्रा करना है तो फिर तो और नहीं आएगा। तो इसका एक और हल है, आप ऐसा ऐसा करें कि आपने जो इंटरवल साइज़ है उसको बढ़ा लें, उसको इंक्रीज़ कर लें। अब वो इस बात का मतलब क्या है ये बेटा आप अब समझेंगे कि आपने लाजमी नहीं है कि आपने यहाँ पे वन टू थ्री की फॉर्म के अंदर नंबर लिखने हैं, नो, आपने थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व की फॉर्म में भी Numbers को लिख सकते हैं, यानी कि आपका जो इंटरवल है वो डबल हो जाएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ ज़ीरो, चलें यहाँ पे हम कर लेते हैं कि दरमियान में यहीं पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे ज़ीरो है। अब यहाँ पे करते हैं ये हमारे पास थ्री है माइनस में, यहाँ पे हमारे पास है माइनस सिक्स, देन यहाँ पर माइनस नाइन और यहाँ पे आएगा माइनस ट्वेल्व, देन यहाँ पर आएगा माइनस फिफ्टीन और यहाँ पर आएगा माइनस एटीन और देन माइनस ट्वेंटी वन। लेकिन हमने नंबर ढूंढना है जो लोकेट करना है वो है माइनस सेवनटीन पॉइंट सिक्स है, तो ऑब्वियस बात है वो आएगा फिफ्टीन और एटीन के दरमियान में। अब फिफ्टीन और एटीन के दरमियान में ऑलमोस्ट आपने क्या करने हैं, उसको देखना है कि सिक्सटीन और सेवनटीन को भी आप लोकेट कर लें, यानी कि फर्स्ट पार्ट अगर आप इस नंबर को तीन हिस्सों में इस इंटरवल को डिवाइड करें तो यहाँ पे सिक्सटीन भी आ जाएगा और सेवनटीन भी आ जाएगा, यानी कि ये फिफ्टीन है, उसके बाद यहाँ पे आएगा सिक्सटीन और यहाँ पे आएगा सेवनटीन। अब आपके पास सेवनटीन पॉइंट सिक्स है तो सेवनटीन और एटीन के दरमियान में हमारे पास ये नंबर आएगा, ठीक है, बिल्कुल। तो सेवनटीन और एटीन हमारे पास ये वाला बनता है पार्ट, ये वाला। अब इसके बिल्कुल दरमियान में आपने लगाना है एरो इस तरह से, तो ये हमारे पास लोकेशन है। तो इस तरह बेटा आपने इस नंबर को लोकेट करना होगा। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट के ऊपर, जो कि हमारे पास यहाँ पे है कि आपने रिप्रेजेंट करना है स्क्वायर रूट इलेवन को नंबर लाइन के ऊपर, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले आप देखें कि हमारे पास जो भी नंबर होगा आपने उसको कन्वर्ट कर लेना है डेसिमल फॉर्म के अंदर। अंडर रूट इलेवन हमारे पास नंबर है, इसकी डेसिमल फॉर्म बनती है थ्री पॉइंट थ्री, ठीक है। जब थ्री पॉइंट थ्री का बेटा आप लोकेट करेंगे नंबर लाइन के ऊपर, और दूसरी बात ये कि नंबर हमारे पास पॉजिटिव है तो ज़ीरो से राइट साइड पे हम मूव ऑन करेंगे, तो ये हमारे पास नंबर लाइन है। आप लिख लें यहाँ पे मिडल में ज़ीरो, यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, और मान लें कि यहाँ पे हमारे पास उसके बाद आ जाएगा यहाँ पे 4 आ जाएगा। अब ये नंबर आएगा, अ, 3 और 4 के बिटवीन, बिकॉज जो हमारे पास यहाँ पे इंटीग्रल पार्ट है डेसिमल से पहले वो 3 है, तो 3 कहाँ पे है, 3 यहाँ पे है। अब 3 और 4 के बिटवीन हमारे पास ये इंटरवल होगा जिसके अंदर ये नंबर लाई करेगा। अब आपने इस इंटरवल के अगेन फर्स्ट पार्ट की तरह 10 मज़ीद सब पार्ट्स बनाने हैं, यानी कि आपने 9 लाइंस लगानी है, 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 9। और आपने चूज़ कौन सी करनी है, 3.3 है, तो जो डेसिमल के बाद आपके डिजिट है आपने वो लाइन चूज़ करनी है। तो ये आपके पास 3 है, 1 2 और ये थर्ड लाइन, तो ये बनता है, लोकेशन बनती है 3.3 की नंबर लाइन के ऊपर, यानी कि अंडर रूट 5 की जो वैल्यू है वो क्या थी, 3.3, वो यहाँ पे आती है। तो इस तरह बेटा आपने किसी भी रेडिकल नंबर को, नंबर आपके पास नेगेटिव में आ जाए या पॉजिटिव के अंदर आ जाए, तो इसको लोकेट करना है नंबर लाइन के ऊपर। तो होप सो आपने ये कॉन्सेप्ट बेहतर अंदाज में अंडरस्टैंड कर लिया होगा। अब इसके बाद हम, अ, मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 के ऊपर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।